सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Chicken Yakhni Pulao की रेसिपी। बहुत ही लाइट और बहुत ही टेस्टी होती है, बनाना भी आसान है। ये एक ट्रेडिशनल रेसिपी है। बहुत पहले जब बिरयानी वगैरह भी नहीं बनती थी तब लोग yakhni pulao ही बनाते थे। ये चिकन में पानी और मसाले डालकर जो इसका स्टॉक निकलता है यानी यखनी, उससे ही पुलाव बनता है, इसीलिए इसे yakhni pulao कहते हैं। तो सबसे पहले हम यखनी तैयार करेंगे। उसके लिए एक पतीले में हम चिकन को अच्छे से वॉश करके ले लेंगे। एक के जी चिकन मैंने लिया है। दस से बारह लहसुन की कलियों को हम छिलके समेत कूट लेंगे। दो इंच का अदरक है, उसे भी मैंने कूट के लिया है। पाँच से छः हरी मिर्च डाल लेंगे और एक प्याज को रफली चॉप करके डालेंगे। अब हम खड़े मसालों में एक टीस्पून ज़ीरा लेंगे, एक टीस्पून काली मिर्च, दो छोटा दालचीनी का टुकड़ा है, पाँच से छः लौंग है, चार छोटी इलायची, थोड़ा सा जावित्री का फूल और एक बड़ी इलायची। इन सबको भी हम डाल देंगे चिकन में। आप चाहें तो इस टाइम पर एक बादियान का फूल भी ऐड कर सकते हैं, जिसे चक्र फूल भी कहते हैं, अगर आपको फ्लेवर पसंद है तो। अब हम एक तेज़पत्ता ऐड कर लेंगे, दो टेबलस्पून साबुत धनिया ऐड करेंगे, दो टेबलस्पून सौंफ डाल लेंगे हम, नमक ऐड कर लेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। और पानी हमें, जैसे चावल मैंने पाँच कप लिया तो उस हिसाब से पानी मैंने दस कप ऐड किया है। चावल पकाते वक्त अगर पानी कुछ कम लगे तो हम बाद में और ऐड कर सकते हैं। सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसे बॉयल आने देंगे। जब बॉयल आ जाएगा तो हम कवर करके इसे लो फ्लेम पर कुक करेंगे जब तक चिकन हमारा सिक्सटी परसेंट ना कुक हो जाए। इस टाइम पे चिकन हमें पूरा नहीं गलाना है क्योंकि आगे भी हमें मसालों के साथ चिकन को भूनना है और चावल में भी पकाना है, तो चिकन ज़्यादा गल जाएंगे। अब हम एक एक करके चिकन पीसेस को अलग कर लेंगे यखनी से और यखनी को हम इस तरह से स्ट्रेन कर लेंगे ताकि मसाले अलग हो जाएं। बिल्कुल अच्छे से हम स्क्वीज़ करते हुए मसालों का अर्क निकाल लेंगे। यखनी हमारी रेडी है, इसे साइड में हम रख लेंगे और एक बड़ा पतीला लेंगे, उसमें चार से पाँच टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। मैंने आधा घी आधा ऑयल लिया है, आप भी इस तरह से बनाएं, अच्छा टेस्ट आता है। उसमें चार स्लाइस कटी हुई प्याज को ब्राउन करना है हमें। जब गोल्डन ब्राउन हो जाए प्याज तो उसमें से थोड़ी सी प्याज हम हटा लेंगे, गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे बाद में। प्याज जो हम अलग से प्लेट में निकालेंगे उसे फैला कर रखेंगे ताकि वो सॉफ्ट ना हो जाए। बाकी प्याज में हम थोड़े से गरम मसाले ऐड करेंगे। एक टीस्पून शिया ज़ीरा है, नॉर्मल ज़ीरा भी आप ऐड कर सकते हैं। तीन छोटी इलायची, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और चार पाँच लौंग। सबको स्प्लटर होने देंगे हम। अब हम इस पर जो चिकन पीसेस हमने अलग किए थे उसे डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
अब हम ऐड करेंगे इसमें एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट और एक टेबलस्पून हम हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। इसमें हमें लाल मिर्च नहीं डालना है क्योंकि कलर फिर चेंज हो जाता है, इसलिए हरी मिर्च से फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और तीखा भी हो जाता है। नमक ऐड कर लेंगे हम, थोड़ा पहले भी हमने यखनी में ऐड किया है, इस हिसाब से चेक करके आप ऐड कर लें। एक कटोरी मैंने दही डाली है फेंट कर, लगभग सौ ग्राम। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्राई करेंगे। अब हम ऐड करेंगे इसमें सौंफ का पाउडर एक टीस्पून। इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आती है, दूर तक खुशबू जाएगी, आपके अड़ोस पड़ोस वालों को भी समझ में आ जाएगा कि आपके घर yakhni pulao बन रहा है। तो आप इसे ज़रूर इस टाइम पे डालें। सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छे से भुना जाए तो हम इसमें यखनी ऐड कर लेंगे। फिर से मिक्स कर लेंगे और बॉयल आने देंगे इसमें। ये चावल मैंने पाँच कप धोकर भिगो के रख दिया है, बासमती चावल है। जब बॉयल आ जाएगा तो हम इसमें चावल ऐड कर लेंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और ढककर पकाएंगे। फिर हम थोड़ी देर तक हाई फ्लेम पर पकने देंगे इसे। जब इस तरह से बॉयल हो जाए तो अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर कवर करके कुक करेंगे इसे। लो फ्लेम पर अब कुक करेंगे हम। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें। यखनी ऑलमोस्ट हो गया है। बीच में एक बार टर्न कर लेंगे हम इसे और ये ब्राउन प्याज जो हमने अलग रखा था उससे गार्निश कर लेंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को भी फ्राई करके गार्निशिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, हरी धनिया भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे सर्व कर लेंगे गरम-गरम। आप इसे अपने पसंद के रायते के साथ, चटनी के साथ, सैलेड के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी होती है। उम्मीद है आप जल्दी से रेसिपी को ट्राई करेंगे और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कैसी बनी है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अपना ध्यान रखें। Thanx for Watching.